बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन आ जाता है जब कोई कंपनी एक सिमिलर रेट के अंदर अगर कैमरास दो लॉन्च कर दे और उनका रेट वेरिएशन ज़्यादा ना हो। मैं बात करने जा रहा हूँ R6 Mark II की और R8 के बारे में कि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट होगा कि यार कौन सा कैमरा परचेज किया जाए। फीचर्स की अगर बात करी जाए तो बहुत सारे फीचर्स जो हैं वो सिमिलर है, बट वेरिएशन क्या है, दोनों में डिफरेंस क्या है, ये आज आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। तो गाइज मैं हूं Dhruvin Jain from DSLR Academy, जहां पर आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों जगह आप कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी photography की स्किल्स को डेवलप कर सकते हैं। क्योंकि कई बार photography आज की तारीख में कैमराज इतने अच्छे हैं कि आप क्लिक करेंगे और बेटर रिजल्ट आ जाएगा, बट एक अमेचर और एक प्रोफेशनल में डिफरेंस कैसे क्रिएट करेंगे, ये सब कुछ आपको हम यहाँ पर गाइड करते हैं। लाइटिंग के बारे में, कैमराज के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है और आप एक एज ए बिगनर से लेके प्रोफेशनल लेवल पे बहुत ईजिली कन्वर्ट हो सकते हैं। सो गाइज मैं बात कर रहा था यहाँ पे एक छोटे से कन्फ्यूजन के बारे में कि कैमरा जब हम अपग्रेड करते हैं या नया कोई परचेज करना होता है तो कन्फ्यूज हो जाते हैं कि यार कौन सा कैमरा लिया जाए, क्योंकि इन दोनों के रेट के अगर वेरिएशन की बात करी जाए तो नियर अबाउट 60-70 थाउजेंड का वेरिएशन है, वो ज़्यादा वेरिएशन भी नहीं है, तो हम कौन सा कैमरा लें, ये क्वेश्चन हमेशा माइंड में आता है। क्योंकि अगर इन दोनों के फीचर्स अगर आप कंपेयर करोगे तो नियर अबाउट सेम है, बट डिफरेंस अगर देखा जाएगा तो आप दोनों देख रहे हो, एक तो बॉडी का डिफरेंस है कि ये बॉडी थोड़ी ज़्यादा बड़ी है, बट अगर आप एक ट्रैवल फोटोग्राफर हैं, आपको घूमना फिरना बहुत पसंद है, आप वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर हैं, आप बाहर ज़्यादा घूमते हैं, तो ये बॉडी आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो सकती है। क्यों? क्योंकि आप दोनों का कंपैरिजन देखिए कि ये कॉम्पैक्ट बॉडी है। दोनों ही कैमरे मिररलेस हैं। आज की तारीख में जितने भी कैमराज आ रहे हैं सब पूरी टेक्नोलॉजी मिररलेस पर शिफ्ट हो गई है, बट फिर भी इसके इंटरनल फीचर्स के अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएशंस हैं, वो वेरिएशंस हम समझते हैं। सो, सबसे पहले सिमिलर चीज़ें क्या हैं हम वो समझ लेते हैं कि दोनों ही 24 मेगापिक्सल्स हैं, दोनों ही पैरेलल आपको वीडियो शूट देते हैं, सब कुछ सेम देते हैं। अगर मैं फोकसिंग पॉइंट की बात करूं तब भी वो सिमिलर है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? क्या है डिफरेंस? क्या डिफरेंस है? 24 मेगापिक्सल, R6 Mark II में भी 24 मेगापिक्सल है, तो वही पैरेलल इसमें है। 4K वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करी जाए तो 4K 60 FPS इसमें है और इसमें भी है। स्लो मोशन की बात करी जाए तो 120 और 180 दोनों में है, 24 मेगापिक्सल भी है, फोकसिंग पॉइंट भी सिमिलर है, डिजिट एक्स दोनों में है। तो डिफरेंस है क्या? सोचने वाली बात यही है कि इसमें दोनों में डिफरेंस है क्या। नॉर्मली सबसे बड़ा जो डिफरेंस है वो है एक कॉस्ट का। अगर आप एज ए बिगनर हैं और आप फुल फ्रेम कैमरा परचेज करना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं R8 पर। क्यों? क्योंकि ये आपको नियर अबाउट 70,000 कम कॉस्ट में आता है देन अगर आपको वेडिंग फोटोग्राफर हैं और या अगर आप वाइल्ड लाइफ photography या ट्रैवल photography करते हैं तो ये कैमरा थोड़ा वज़न में ज़्यादा है, 200 ग्राम इस कैमरे से अगर कंपेयर करूं तो ज़्यादा है। तो रेगुलर जब हाथ में उठाना होता है ना, 200 ग्राम यूँ बहुत नॉर्मल लगता है, बट जब हाथ में एक हाथ में ऐसे उठा के और photography करनी होती है तब उसका वज़न भी ज़्यादा लगता है, क्योंकि हमको आगे कई बार टेली लेंसेज भी लगाने होते हैं। तो जितने भी वेडिंग फोटोग्राफर्स हैं, अगर आप एक हैवी कैमरा बॉडी रख रहे हैं तो पैरेलल अगर आपको न्यू बॉडी अगर कोई परचेस करनी है और वो भी लाइट वेट में, कि आपके एक छोटे से बैग के अंदर भी ये सारी चीज़ें समा जाए आपके लेंसेज के साथ, तो एकदम हल्का फुल्का है, तो आप ये परचेस कर सकते हैं। देन अगर मैं आपको ग्रिप की बात करूं तो दोनों की ग्रिप आप देख सकते हो कि जिस तरीके से मेरी ये ग्रिप सेट हुई है, बस इसमें सिर्फ एक एडवांटेज है कि ये मेरी तीनों फिंगर्स बहुत प्रॉपरली सेट हो जाती है। इसके अंदर अगर देखा जाएगा तो एक सिर्फ लास्ट फिंगर मेरी थोड़ी सी मिसिंग होती है, बट ग्रिप में कहीं कमी नहीं है। ईजीली आप इसको चाहे व्यू फाइंडर से और चाहे एलसीडी स्क्रीन से, आप दोनों से इसको बहुत अच्छे से शूट कर सकते हैं क्योंकि इसकी ग्रिप में कोई कमी नहीं है। पैरेलली अगर आप R8 के अंदर अगर आप 1.2 mm का लेंस भी अगर अटैच करते हैं, जो हमको वेडिंग photography में अंदर ज़रूरत होती है, तब भी आपको प्रॉपर प्रॉपर ग्रिप देगा। तो ये डिफरेंस की अगर बात करी जाए तो फीचर्स वाइज ऑलमोस्ट सेम है, नियर अबाउट सेम है, बट अमाउंट अगर वेरिएशन करा जाए तो 70,000 एक बहुत बड़ा डिफरेंस भी आ जाता है। ऐसा नहीं हम कह सकते कि बहुत कम डिफरेंस है, क्योंकि 70,000 हम ऐड करके हम लेंसेज ले सकते हैं या एसेसरीज के पीछे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसलिए एक बार सोचें, समझें, ध्यान से सारे डिस्क्रिप्शंस कैमरा के एक बार आप देखें, कंपनी के शोरूम पर जाकर एक बार उसको फील करें कि यार R8 क्या मेरे लिए उतना इजी है यूज़ करने में, तब आप जाकर इस कैमरे पे जाएं। और एक बार अगर आप इस कैमरे की पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो इसके ऊपर मैंने प्रॉपरली पूरा वीडियो बनाया हुआ है कि ये कितना ज़्यादा यूजफुल है, इतना ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट है। अगर आप इसकी photography की बात करें चाहे videography की बात करें, बहुत बेहतरीन रिजल्ट आपको इसमें भी मिल जाते हैं। तो बस अब सिंपल सी अगर सोचने वाली बात है कि जब कंपैरिजन हम दोनों का कर रहे हैं और सारे कंपैरिजन हमको इक्वल टाइप मिल रहे हैं और दो तीन वेरिएशंस मिल रहे हैं, तो हम थोड़ा पैसा बचा भी सकते हैं, वो लेंसेज के पीछे डाल सकते हैं। सो गाइज, ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर करी है, अगर आप पैसा बचाना चाहते हैं और आपका अगर पैसा बचा है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, और इस कैमरे का यूज़ करके कैसे रिजल्ट्स आपको मिले वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। आप फॉलो कर सकते हैं DSLR Academy इंस्टाग्राम और फेसबुक पे हमारे कई ऐसे नए कैमरास की इन्फॉर्मेशन के लिए और देन वर्कशॉप्स के लिए, जहां पर आप सीख सकते हैं कि कैसे हम हमारी photography को इंप्रूव कर सकते हैं। Guys thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।